Welcome students. So students, हम 12th class biology में जो अपना सेकंड चैप्टर है sexual reproduction in flowering plant वो स्टडी कर रहे थे। तो स्टूडेंट्स, जो अभी सिचुएशन है COVID19 के कारण, उसके कारण हमने online classes शुरू की है। आपको पता है, आपको online classes का पूरा जो बेनिफिट्स है वो लेना है। आप पूरा लेक्चर देखा करो और जो भी आपकी क्वेरीज हो उसको भी आप पूछा करो, क्योंकि जब तक आप क्वेरीज नहीं पूछोगे तो हमें पता नहीं चलेगा कि आपकी प्रॉब्लम्स कहाँ पे है। तो आप कमेंट बॉक्स में या जो अपना ग्रुप है उसके अंदर क्वेरीज जो है आपकी है वो डेली रूटीन में मेरे को सेंड किया करो, ताकि हम उसके ऊपर भी काम कर सकें। तो स्टूडेंट्स, अभी जो हमने पढ़ा था इसके अंदर पॉलिनेशन, तो पॉलिनेशन में हमने पढ़ा था self-pollination. तो self-pollination में हमने जो ऑटोगेमी में cleistogamy, homogamy and bud pollination पढ़ी थी। तो मैंने उसके अंदर लगभग उनके जो पॉइंट्स थे आपको एक एक पॉइंट्स अच्छे से एक्सप्लेन किए थे और I hope आपको वो समझ भी आ गए होंगे। अब उसमें क्वेश्चन एक आपसे ये भी आ सकता है, मैंने उस टॉपिक को उस प्रकार से टॉपिक नहीं बनाया, क्रॉस पॉलिनेशन में हम उसको बनाएंगे कि adaptation of the self pollination. Adaptation क्या होती है, किस प्रकार के प्लांट के अंदर या किस प्रकार के फ्लावर के अंदर self-pollination होती है। तो मैंने आपको क्लिस्टोगेमी बताया, होमोगेमी बताया, बड पॉलिनेशन बताया। तो उन तीनों में मैंने आपको अलग अलग बताए थे भी क्लिस्टोगेमी में फ्लावर एनक्लोज्ड होता है। फर्स्ट तो self-pollination, ज्यादातर self-pollination जो है वो यूनिक जो बाइसेक्सुअल फ्लावर होंगे उनके अंदर होगी। किसके अंदर होगी? बाइसेक्सुअल के अंदर। जिटेनोगेमी इसके अंदर क्या थी, एक एक्सेप्शन थी। जिटेनोगेमी का मैंने आपको बताया, जिटेनोगेमी में फ्लावर तो यूनिसेक्सुअल होता है पर प्लांट क्या है, मोनोसियस है, प्लांट बाइसेक्सुअल है। और जिटोनोगेमी में मतलब सेम प्लांट से फ्लावर ट्रांसफर हो रहा है, उसी प्लांट के दूसरे जो पोलन ग्रेन ट्रांसफर हो रहा है उसी प्लांट के दूसरे फ्लावर के ऊपर। तो वो किसका एग्जांपल हमने इंक्लूड किया था, self-pollination में किया था, क्योंकि एनसीईआरटी उसको लेते मैंने आपको जेनेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी बताया था उसके अंदर और इकोलॉजिकल पॉइंट भी बताया था। तो अब अगर हम एडेप्टेशन की बात करें तो एडेप्टेशन में एक तो ये जो बाइसेक्सुअलिटी होनी जरूरी होती है, जो हम क्लिस्टोगेमस में फ्लावर क्लोज्ड होना जरूरी होता है, एनक्लोज्ड होने चाहिए एंथर और स्टिग्मा। होमोगेमी की बात करें तो जो आपका एंथर और जो स्टिग्मा है वो एक ही टाइम पे मैच्योर हो जाने चाहिए और एक दूसरे के बिल्कुल पास आ जाने चाहिए, फोल्डिंग से, बेंडिंग से या ग्रोथ से, किसी भी टाइप से पास आनी चाहिए। तो बाइसेक्सुअलिटी भी एक जो है वो एडेप्टेशन है, एंड क्लोज्ड फ्लावर भी एक एडेप्टेशन है।
एक सेम टाइम पे एंथर और स्टिग्मा का मैच्योर होना या उनका बेंड करना, या बड पॉलिनेशन में क्या है, पूरी मैच्योर होने से, पूरे पार्ट मैच्योर होने से पहले ही पॉलिनेशन हो जाना, ये सारे एडेप्टिव कुछ या एडेप्टेशन हम सेल्फ पॉलिनेशन की कह सकते हैं। तो इनको आपने अच्छे से याद करना है और उनको उनके एग्जाम्पल्स आपने याद रखना है। अब हम स्टूडेंट देखते हैं सेल्फ पॉलिनेशन के एडवांटेजेस और the disadvantages. तो स्टूडेंट्स, कोई भी प्रोसेस होता है, किसी भी प्रकार का फिनोमिना होता है, उसके कुछ एडवांटेजेस भी होते हैं और कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। क्यों, कोई भी परफेक्ट तो होता नहीं है। और सेल्फ पॉलिनेशन की बात करें तो सेल्फ पॉलिनेशन में आपको पता है एक ही प्लांट पे हो रहा है, मतलब जो जीनोटाइप है, मैंने पहले भी बताया था, जीनोटाइप में यहाँ पे ज्यादा कोई चेंज नहीं आएगा। जीनोटाइप ज्यादातर यहाँ पे क्या रहती है, सेम रहती है, ठीक है। और एक ही प्लांट का प्लांट है ना, चेंजेस आएंगे थोड़े बहुत रिसेसिव कैरेक्टर में, और रिसेसिव कैरेक्टर भी इनके अंदर क्या होते हैं, एलिमिनेट होते रहते हैं। तो हम पहले इसके एडवांटेजेस देखते हैं। Advantages of the self pollination, maintain superiority in the race. Race के अंदर ये क्या है, सुपर रहते हैं, मतलब इस प्रकार के एक ही प्लांट होंगे, ग्रो करते जाएंगे कंटिन्यू, क्योंकि इनकी जो वेरिएबिलिटी तो यहाँ पे इनके अंदर आ नहीं रही है, किसी प्रकार की वेरिएशन तो नहीं आ रही है ना, अपनी रेस में तो एक ही प्रकार के ये होंगे। दूसरा, maintain pure lines. Students genetics पढ़ते हैं हम तो वहां पे जिक्र आता है प्योर लाइंस का। प्योर लाइन का मतलब होता है एक ही प्रकार की जीनोटाइप को हम, मतलब एक ही प्रकार के प्लांट को लगातार कंटिन्यू क्रॉस करवा रहे हैं, एक ही जीनोटाइप को कंटिन्यू क्रॉस करवा रहे हैं, तो यहाँ पे क्या है, प्योर लाइन बन जाता है। जैसे आपने 10th के अंदर देखा होगा मेंडल वाला एक्सपेरिमेंट, ये जिन्होंने अभी 12th करते हैं वो अगर लेक्चर देख रहे हैं तो उसको पता ही है। कैपिटल, ये तो प्योर टॉल प्लांट है और प्योर टॉल प्लांट है, इनको कंटिन्यू हम क्रॉस कराए जा रहे हैं तो रिजल्ट अपना क्या रहेगा, कैपिटल टी कैपिटल टी ही रहेगा। स्मॉल टी स्मॉल टी को हम करवा रहे हैं तो स्मॉल टी स्मॉल टी ही रहेगा, ठीक है। किसी भी प्रकार का कैरेक्टर यहाँ पे क्या रहेगा, प्योर लाइन। प्योर लाइन क्या होता है, कई जनरेशन तक एक ही प्रकार के हम प्लांट को, एक ही प्रकार के जेनेटिक प्लांट को लगातार क्रॉस करवाए जा रहे हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, प्योर लाइन। उसके बाद provide ensurity of the fertilization, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका, provide ensurity of the fertilization. Students आपको पता है क्रॉस पॉलिनेशन में क्या रिक्वायरमेंट होगी, एक्सटर्नल एजेंसीज की रिक्वायरमेंट होगी। क्रॉस पॉलिनेशन में एक्सटर्नल एजेंसी मतलब पोलिनेटर एजेंट की रिक्वायरमेंट होगी।
Self-pollination में रिक्वायरमेंट नहीं होती एक्सटर्नल एजेंसीज की, एक जिटोनोगेमी को छोड़कर उसमें रिक्वायरमेंट होती है, आपको बताया था। तो जब उसमें भी सेम प्लांट है तो चांसेस पॉलिनेशन के बड़े रहते हैं। एंड शॉर्टिव पॉलिनेशन का मतलब यहाँ पे क्रॉस पॉलिनेशन है, एक प्लांट यहाँ है एक प्लांट वहां है, कोई जरूरी नहीं ना विंड आएगी, अगर नहीं आई तो जरूरी नहीं इंसेक्ट आएगा, अगर नहीं आया तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगी। और कई बार आपने देखा होगा बहुत सारे प्लांट ऐसे होते हैं, उनके एक प्लांट के तो बहुत सारे फ्रूट लगे हुए हैं, फीमेल मान लो प्लांट है और एक और है उसके नहीं लगे हुए, वो भी फीमेल प्लांट है, क्योंकि उसके ऊपर पोलन ग्रेन पूरी तरह से पहुंच नहीं पाए, ट्रांसफर नहीं हो पाए, ठीक है, तो फर्टिलाइजेशन इंश्योर नहीं होती। और self-pollination है वहां पे तो पोलन जो ग्रेन है जहां पे बनता है, कहां पे एंथर और स्टिग्मा बिल्कुल पास पास है, तो फर्टिलाइजेशन वहां पे क्या होता है, श्योर होती है, तो इंश्योरिटी ऑफ फर्टिलाइजेशन ये करती है। In this pollination external agency is not required, ये भी मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे एक्सटर्नल एजेंसीज की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती। Eliminate some harmful recessive character, continue pure line बनते रहेंगे तो कोई भी हार्मफुल जो रिसेसिव कैरेक्टर होगा वो भी यहां से क्या होगा, एलिमिनेट होता रहेगा, निकलता रहेगा। प्रोड्यूस होमोजाइगस प्रोजनी, एक आपको पता है हेटेरोजाइगस होता है, एक होमोजाइगस होता है। देखिएगा स्टूडेंट्स, अभी मैंने यहाँ पे नोट किया था कैपिटल टी कैपिटल टी, ये क्या है, होमोजाइगस है। स्मॉल टी स्मॉल टी, ये भी क्या है, होमोजाइगस है। कैपिटल टी स्मॉल टी, ये क्या है, हेटेरोजाइगस, हेटेरोजाइगस। तो जो आपके self-pollination होगा उसमें होमोजाइगटी जो है वो बनी रहेगी। तो ये स्टूडेंट्स के एडवांटेजेस self-pollination के होते हैं। उसके अलावा और एडवांटेजेस के देखें तो self-pollination के अंदर एक्सटर्नल एजेंसीज की रिक्वायरमेंट नहीं होती। क्या होती, एक्सटर्नल एजेंसीज की रिक्वायरमेंट यहाँ पे नहीं होती, तो इनको एनर्जी नहीं लगानी पड़ती। यहाँ पे पोलन ज्यादा प्रोड्यूस नहीं होते, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लेना। पोलन लार्ज नंबर में यहाँ पे प्रोड्यूस नहीं होंगे, क्योंकि पोलन को ज्यादा नंबर में प्रोड्यूस करने की एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ेगी। कलरफुल बनाने, फ्लावर बनाने के लिए एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे एक्सटर्नल एजेंसी ही रिक्वायर्ड नहीं है। तो ये अपनी एनर्जी खराब नहीं करते। किसमें खराब नहीं करते, पोलन ज्यादा बनाने के अंदर या फिर आपका जो कलर्ड फ्लावर है उनके बनाने के अंदर। मैंने आपको बताया था शुरू में क्लिस्टोगैमस में कलरलेस फ्लावर होते हैं, क्यों? क्योंकि एक्सटर्नल एजेंसी की रिक्वायरमेंट ही नहीं है ना। एक्सटर्नल एजेंसी की रिक्वायरमेंट नहीं है तो कलर्ड फ्लावर क्यों होंगे? कलर्ड फ्लावर इसलिए होते हैं कि इंसेक्ट उनकी तरफ अट्रैक्ट हो, तो यहाँ पे उनकी रिक्वायरमेंट ही नहीं है। अब जो इसका दूसरा पॉइंट है डिसएडवांटेजेस।
डिसएडवांटेज, self-pollination के डिसएडवांटेज क्या आपको स्टार्ट होते हैं। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक ही जनरेशन है वो आपस में कंटिन्यू क्रॉस करते जा रही है, तो डिसएडवांटेजेस तो आएंगे। आप अभी आगे भी इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे इनब्रीडिंग डिप्रेशन। कोई भी जो एक ही टाइप की जीनोटाइप लगातार क्रॉस होती रहती है ना, तो वो जेनेटिकली वीक हो जाती है। जेनेटिकली और इकोलॉजिकली हर तरह से वो वीक हो जाएगी, क्योंकि एनवायरनमेंट में सर्वाइव करने के लिए वेरिएशन की जरूरत होती है। वेरिएशन और न्यू करेक्टर्स वो अगर नहीं आएंगे तो एनवायरनमेंट में सर्वाइव करना थोड़ा सा क्या हो जाता है, हार्ड हो जाता है। तो वो एक किस तरह से सर्वाइव करेंगे, ठीक है, तो वो सर्वाइव इसी कारण जो ये है ना, जो सर्वाइवल होता है self-pollination वालों का थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उनके अंदर वेरिएशन नहीं आती। तो new progeny do not show much difference from their parents, ये बिल्कुल अपने पेरेंट्स जैसे ही होंगे, ज्यादा डिफरेंस इनके अंदर नहीं होगा। इसका रीजन ये है कि उसी प्रकार की एक्टिविटीज करेंगे जिस प्रकार से पेरेंट्स कर रहे थे। तो यहाँ पे जो अगर वेरिएशन नहीं आएगी तो कंपटीशन इंक्रीज होगा। कंपटीशन इंक्रीज होता है तो मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ती है, आपको पता है students. Disease resistance property decreases, एक ही टाइप की जीनोटाइप कंटिन्यू क्रॉस कर रही है तो डिजीज रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी होती है वो भी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है प्लांट के अंदर। Decreases variability and the adaptability to the environment, ये मैंने अभी आपको शुरू में पॉइंट बता दिया। अभी self-pollination वालों के अंदर क्या है, जो वेरिएबिलिटी होती है, वेरिएशन या adaptability to the environment, environment में रहने की जो पावर होती है किसी भी एनवायरनमेंट में, वो कंटिन्यू कम होती रहती है, और कम होती रहेगी तो उसके सर्वाइवल के चांसेस हैं वो क्या होंगे, कम होते रहेंगे। वो उसके सर्वाइवल के चांसेस भी स्टूडेंट्स कम होते रहेंगे। Continuity selfing leads to sterility, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Continue lead to the sterility. Continuity selfing, selfing का मतलब क्या होता है, सेम जनरेशन के साथ क्रॉस होना। सेम जनरेशन के साथ कंटिन्यू क्रॉस होने से जो जनरेशन है वो स्टेराइल बन जाती है, वो बाद में रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएगी। अगर वो रिप्रोड्यूस नहीं करेगा तो इनब्रीडिंग डिप्रेशन अभी मैंने बताया था, अगर ये रिप्रोड्यूस नहीं करेगा तो फिर क्या होगा, वो जनरेशन धीरे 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 खत्म हो जाएगी। तो ये डिसएडवांटेजेस है self-pollination के। तो स्टूडेंट्स एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दोनों आपने अच्छे से इसके स्टडी करने हैं। आपसे क्वेश्चन इसका पूछा जा सकता है, या इनमें से कोई भी पॉइंट आपसे पूछा जा सकता है, या इसका कंपैरिजन आपसे क्रॉस पॉलिनेशन से भी करवाया जा सकता है। तो आप अभी से ये पॉइंट नोट कर लेना, जब हम क्रॉस पॉलिनेशन करेंगे तो ये फिर पॉइंट अपने काम आएंगे। ठीक है, क्या है एडवांटेजेस?
एडवांटेजेस में यहाँ क्या है, प्योर लाइन मेंटेन रहता है, हार्मफुल करेक्टर जो होते हैं वो एलिमिनेट हो जाते हैं, यहाँ पे एक्सटर्नल एजेंसीज की जरूरत नहीं पड़ती जो कि क्रॉस पॉलिनेशन में पड़ती है, और यहाँ पे पॉलिनेशन लगभग होती ही होती है क्योंकि एक्सटर्नल एजेंसीज की यहाँ पे जरूरत नहीं होती। डिसएडवांटेजेस के होते हैं, बहुत होते हैं, वेरिएशन नहीं आती तो एडेप्टिबिलिटी है वो एनवायरनमेंट के अंदर मुश्किल हो जाती है। तो ये स्टूडेंट्स आपने advantages and the disadvantages of the self pollination आपने स्टडी करना है। और आपको मैंने शुरू के लेक्चर के शुरू में आपको एक पॉइंट बताया भी adaptation of the self pollination. Self pollination के लिए बाइसेक्सुअल फ्लावर होना जरूरी होता है, फ्लावर क्लोज्ड हो क्लिस्टोगैमी के अंदर, होमोगेमी में एक साथ मैच्योर होने चाहिए, एक पास पास आ जाने चाहिए बेंडिंग फोल्डिंग से। बड पॉलिनेशन में क्या बताया था, बड स्टेज, पूरी बड मैच्योर होने से पहले बड स्टेज पे ही पॉलिनेशन हो जाए। तो और जिटोनोगेमी की बात करें तो वहां पे क्रॉस पॉलिनेशन के कुछ पॉइंट्स हमने लिए थे कि एक फ्लावर से दूसरे पे पोलन ग्रेन ट्रांसफर होता है, but genetic point of view से मैंने आपको बताया था ये सेल्फ पॉलिनेशन है। एनसीईआरटी ही जिटोनोगेमी को सेल्फ पॉलिनेशन में इंक्लूड करती है, तो आपने इसको सेल्फ पॉलिनेशन में ही स्टडी करना है। तो स्टूडेंट्स अभी आपने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस इसके पढ़ने हैं। नेक्स्ट हम जो शुरू करेंगे वो एक तो अपना जो लेक्चर होगा cleistogamous and the chasmogamous flower के ऊपर, उसके बाद क्रॉस पॉलिनेशन को हम शुरू करेंगे। तो ये आपने स्टूडेंट सेल्फ पॉलिनेशन अपना कंप्लीट हुआ है, इसको आपने अच्छे से स्टडी करना है। Thank you students.